Hello everyone, welcome to Inspired Corner. In this session, we will discuss pronoun in English as well as in Hindi. इस सेशन में हम Pronoun मीन सर्वनाम की बात करेंगे। Let's start. What is pronoun? A pronoun is a word that takes the place of a noun. जो शब्द संज्ञा का स्थान ले उसे सर्वनाम या Pronoun कहते हैं। मतलब जो शब्द संज्ञा की जगह आए उसे सर्वनाम कहते हैं। Amit and Amit's friend went to Amit's home. अब आप देखो इस सेंटेंस में नाउन क्या है, अमित कितनी जगह आ गया, तीन जगह आ गया। और ये सेंटेंस बड़ा ही कंफ्यूजिंग लग रहा है। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट वर्ड अमित ये नाउन ही रखेंगे, जो बाकी दो जगह है वहां हम नाउन की जगह Pronoun यूज करेंगे। कैसे, अमित एंड अमित फ्रेंड की जगह कर देंगे हम his friend went to Amit's home, his home. तो कितना इजी हो गया ना sentence, Amit and his friend went to his home. तो जो शब्द संज्ञा की जगह प्रयोग में आए उसे Pronoun कहते हैं। Means a pronoun is a word that takes the place of a noun. Examples, उदाहरण, he, she, it, we, you, these, those, extra. वह, यह, हम, तुम, ये, वे आदि। टाइप्स ऑफ प्रोनाउंस, सर्वनाम के भेद या सर्वनाम के प्रकार। There are six types of pronouns. Number one, personal pronoun, पुरुषवाचक सर्वनाम। नंबर टू, डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun, निश्चयवाचक सर्वनाम। नंबर थ्री, इंटेरोगेटिव Pronoun, प्रश्नवाचक सर्वनाम। नंबर फोर, इनडेफिनेट Pronoun, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। नंबर फाइव, रिलेटिव Pronoun, संबंधवाचक सर्वनाम। नंबर सिक्स, रिफ्लेक्सिव Pronoun, निजवाचक सर्वनाम। अब हम इनकी डिटेल स्टडी करेंगे। नंबर वन, पर्सनल Pronoun, पुरुषवाचक सर्वनाम। A personal pronoun is a pronoun that is associated primarily with the particular person in a grammatical sense.
क्या होता है पुरुषवाचक सर्वनाम? जो सर्वनाम किसी व्यक्ति के बदले आता है उसे पर्सनल Pronoun मतलब पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। When discussing person in terms of grammatical, the following rules apply. जब हम पर्सन की बात करते हैं सर्वनाम में तो हमें व्याकरण के मध्य कुछ नियमों का पालन करता, करना पड़ता है और वो है first person as in I, उत्तम पुरुष मीन्स मैं, second person as in you, द्वितीय पुरुष जैसे तुम, third person as in it, he, she, अन्य पुरुष मतलब यह वह। अब देखो फर्स्ट पर्सन क्या है, आई है, और सेकंड पर्सन you है, और जितने भी बाकी हैं सब वो क्या है, थर्ड पर्सन है, अन्य पुरुष है। अब हम, अ, पर्सनल प्रोनाउंस में देखते हैं सब्जेक्ट प्रोनाउंस कौन-कौन से होते हैं। I, you, we, he, she, it, they. और object pronouns me, you, us, him, her, it, them. अब हम इसमें भी सिंगुलर और प्लूरल की बात करते हैं। अब सिंगुलर में first person subject pronoun I और object pronoun me. Second person में सब्जेक्ट Pronoun you और ऑब्जेक्ट में भी यू, और सिंगुलर में ही थर्ड पर्सन में ही, she, it, और उधर हो गया है ऑब्जेक्ट प्रोनाउंस में हिम, हर, it. अब प्लूरल में देखो फर्स्ट पर्सन में वी, वी का क्या हो जाता है अस, और सेकंड पर्सन you का यू ही रहता है, और थर्ड पर्सन में दे का क्या हो जाता है देम। अब हम बात डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun की करेंगे। A demonstrative pronoun is a pronoun that is used to point to something specific with the sentence. These pronouns can indicate items in space or time and they can be either singular or plural. जो सर्वनाम संबंधित वस्तु का संकेत करते हैं वो डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun कहलाते हैं। अब डेमोन्स्ट्रेटिव कौन से होते हैं? निश्चयवाचक सर्वनाम, मतलब ये किसी निश्चित चीज के बारे में बताते हैं।
अब कैसे नियर इन टाइम और डिस्टेंस, तो क्या आएगा? दिस और दीज। अगर वो नज़दीक के बारे में बताएंगे, बोल, बोलते हैं तो क्या आ जाता है? दिस, ये और यह है और यह। फार इन टाइम और डिस्टेंस, अगर दूर के बारे में बताएं तो क्या आएगा? That, those, वह या वे। अब देखो एग्जाम्पल में this is an apple, apple क्या बिल्कुल उन फिंगर के साथ है सिंगल, और एप्पल अब दूर दिखाई दे रहा है तो क्या हो गया? That is an apple, मतलब वो आपसे दूर है, आप उसके बिल्कुल पास में नहीं हो, तो वहां क्या आएगा? दैट आएगा। जब चीज आपके बिल्कुल पास है तो वहां क्या जाएगा? दिस। ऐसी प्लूरल में these are apples, और जब दूर चले गए तो क्या हो गया? Those are apples. अब हम बात करेंगे इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस की, प्रश्नवाचक सर्वनाम। Interrogative pronouns are pronouns that ask questions. A pronoun takes a place of a noun and interrogative pronoun takes the place of the unknown information the question asked about. There are five interrogative pronouns: who, whom, what, which and whose. अब हम प्रश्नवाचक सर्वनाम की बात कर रहे हैं। तो प्रश्नवाचक सर्वनाम में क्या होता है? Interrogative pronouns are pronouns that ask question, जो कि प्रश्न के बारे में प्रश्न पूछता है। जो सर्वनाम हमें प्रश्न का बोध कराए उसे हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब प्रश्न करने के लिए सर्वनाम का प्रयोग होता है। और यहाँ पर प्रोनाउन ने नाउन के जगह क्वेश्चन आ जाता है, प्रश्न आ जाता है और वो सर्वनाम कहलाता है। और पांच इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस होते हैं, कौन कौन से? Who, whom, what, which and whose. अब हम देखो कैसे आते हैं ये इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस। पहला है what, description के लिए, यूज फॉर the thing, जैसे what do you do. अब सेकंड प्रोनाउन है who, meant for people और पर्सन, मतलब व्यक्ति के बारे में पूछते हैं। Who is knocking at the door, who are you, ऐसे ऐसे क्वेश्चन होते हैं। हुम, यूज्ड फॉर पीपल और पर्सन, और ये व्यक्ति के लिए प्रयोग में होता है। Whom did they invite, तो किसने उन्हें इनवाइट किया है। Which used for things and in some case people. Which ज़्यादातर थिंग्स के लिए प्रयोग होता है, पर कुछ जगहों पर ये पीपल के लिए भी प्रयोग में लाया जाता है। Which one do you like? Whose used for a person. Whose house is that? अब देखो व्हाट और विच अधि थिंग्स के लिए आते हैं और हु, हुम और हुज किसके लिए आते हैं? पर्सन के लिए आते हैं। पर कुछ जगहों पर विच शब्द का प्रयोग भी पीपल के लिए किया जाता है। अब हम बात करेंगे इनडेफिनेट सर्वनाम की, मतलब अनिश्चयवाचक सर्वनाम। An undefinite pronoun does not refer to any specific person, thing or amount. It is vague and not definite. Some typical indefinite pronouns are all, another, any, anybody, anyone, anything, each, everybody, everyone, everything, few, many, nobody, none, one, several, some, somebody, someone. जिस सर्वनाम से किसी घटना, व्यक्ति, वस्तु का ज्ञान ना हो सके उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब इससे किसी मतलब सही स्थिति का ज्ञान नहीं होता। अब कैसे, जैसे another, we finally move to another apartment. अब कौन सा अपार्टमेंट है ये नहीं हमें पता। अब देखो anyone, I swear I won't tell anyone this secret. ऐसे ही एनीथिंग है pronoun, anything is possible if you believe. Each, each company is fighting to protect its own commercial interest. अब इस Pronoun आइदर Pronoun क्या है? अब either, either one will be fine. अब Pronoun आ गया एनफ। और एनफ का एग्जांपल देखो, एनफ is enough. Everyone का देखो, everyone cheered for the violinist at our school concert. Everything, everything is going as planned. अब हम बात करेंगे रिलेटिव Pronoun, मतलब संबंधवाचक सर्वनाम। A relative pronoun is a pronoun that has an adjective clause. The relative pronoun are that, which, who, whom and whose. Here are some simple examples. That, the dog that stole the pie is back.
जिस सर्वनाम में एक बात का दूसरी बात से संबंध होता है उसे संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। मतलब जिसमें एक बात का दूसरी बात से संबंध हो। और अब देखो आप बोलोगे कि विच, हु, हुम, हुज तो हमारे पास इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस बताए गए थे और यहाँ ये रिलेटिव प्रोनाउंस भी हैं। तो शब्द के सेंटेंस में शब्द का क्या अर्थ आ रहा है इस हिसाब से वर्ड्स का यूज होता है, इस हिसाब से वर्ड को हम प्रयोग में लाते हैं और तभी उसके मीनिंग के हिसाब से हमें पता लगता है कि कौन सा प्रोनाउन है। अब देखो एग्जाम्पल देखो रिलेटिव प्रोनाउन के, हु की ही बात करते पहले, used for people. The woman who called yesterday wants to buy the house. अब यहाँ पर क्या आया है, इसमें कौन नहीं आया है, इसमें आया है वो, वो औरत कल जो पूछ रही थी वो मकान खरीदना चाहती है। Which used for things and animals. Did you see the letter which came today? I love the puppy which is jumping at the kitchen. अब यहाँ भी विच का मतलब वो आया है, वो puppy. Who is used for possessiveness of people, animal. He is a man whose opinion I respect. She is the student whose handwriting is the best in my class. Whose का मतलब यहाँ क्या है, जिसकी। Whom used for people when the person is the object of a verb. The author whom you criticized in your review has written a letter in reply. अब देखो that used for people, thing, animal. अब दैट सबके लिए आता है, जैसे पहले हम पीपल के लिए यूज करेंगे। The girl that we met in France has sent us a card. अब हम थिंग के लिए यूज करेंगे। We lived a ground floor flat that backs on to a busy street. अब हम दैट का प्रयोग एनिमल के लिए करेंगे। Do you like the cat that is sleeping underneath the table. अब हम सिक्स्थ Pronoun, रिफ्लेक्सिव Pronoun, निजवाचक सर्वनाम की बात करेंगे। Reflexive pronoun are words like myself, yourself, himself, herself, itself, ourself, your, yourself and themselves. They refer back to a person or thing. We often use the reflexive pronoun when the subject and the object of a verb are the same. I cut myself when I was making dinner last night.
निजवाचक सर्वनाम का नाम आप है। मतलब ये कहाँ आता है? ये तीनों पुरुषों के लिए प्रयोग किया जाता है और आपका प्रयोग किसी संज्ञा या सर्वनाम के निश्चय के लिए होता है। और कई बार निजवाचक आपका प्रयोग दूसरे व्यक्ति के संदेह दूर करने के लिए भी होता है। मतलब ये आप शब्द के प्रयोग के लिए आता है। अब कैसे? Reflexive pronouns as a direct object when the object is same as the subject of a work. मतलब ये जब ऑब्जेक्ट बिल्कुल सेम होता है तब प्रयोग में आता है। जैसे सब्जेक्ट Pronoun आई है और रिफ्लेक्सिव Pronoun क्या है? My self. और यू का सब्जेक्ट Pronoun है और इसका क्या है? रिफ्लेक्सिव Pronoun your self. और सब्जेक्ट Pronoun ही, ही का हिमसेल्फ, she का हर सेल्फ, it का it self, we का our self, you का your self और दे का themselves. Thank you very much. I hope you all like my this video. Thank you very much.